Welcome back. तो ये हमारा है आठवां एपिसोड ahar series का। मतलब अभी तक हमने सेवन स्मॉल चेंजेस किए हैं हेल्दियर लाइफ के लिए। तो आज का जो मेरा वीक एट का छोटा चेंज है वो वैसे तो काफ़ी सिंपल है, लेकिन इस उसका इम्पैक्ट आपको काफ़ी अच्छा दिखाई देगा। तो इस वीक का चेंज है कि हम आज से, मतलब कल से, हर दो घंटे के बाद एक मील लेंगे, जो कि छोटा होगा ऑब्वियसली, लेकिन हर दो घंटे बाद हम मील्स लेंगे। सो, ये सुनते ही काफ़ी बड़ा काम लगता है और ऐसे लगता है my God, मतलब तीन मील्स ही हम कैसे तो ले पा रहे हैं और हमें तो हेल्दी होना है, वेट लॉस करना है, तो हर दो घंटे के बाद हम मील्स कैसे लेंगे। लेकिन उसके पीछे क्या लॉजिक है वो इस video में मैं आपके साथ शेयर करूंगी। सो, अगर आपको इस चेंज के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो ज़रूर इस video को एंड तक देखिए और इस video को लाइक कीजिए, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारा जो स्टमक है वो hydrochloric acid H C L release करता है, प्रोड्यूस करता है, और वो जो एसिड है वो आपके फूड को ब्रेक डाउन करने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। सो, वो एसिड स्टमक क्यों रिलीज करता है? क्योंकि उसको फूड चाहिए। लेकिन आप क्या करते हो, मतलब काफ़ी लोग क्या करते हैं कि उठते ही नहीं, मुझे ब्रेकफास्ट नहीं जा रहा, या फिर लंच भी मैं इतना नहीं करती, और ऐसे कर करके हमारा जो हंगर है उसको हम ऐसे ही दबा देते हैं, या फिर चाय कॉफ़ी ऐसे चीज़ों से उसको हम दबा देते हैं। और जब शाम का टाइम आ जाता है तो हमें समझ में आ जाता है कि हमें इतनी ज़्यादा भूख लगी है कि हम इतना खाते हैं और हमारे स्टमक को सफोकेट कर देते हैं, और इनडायरेक्टली एक्सेस अमाउंट ऑफ जो फूड आपने खाया हुआ है वो फैट में कन्वर्ट हो जाता है। सो आपने सुबह से जो कुछ नहीं खाया खाया है और आपको लग रहा होगा कि मैंने बहुत अच्छा किया है मेरा हेल्थ देखने के लिए, लेकिन वैसा बिल्कुल भी नहीं है, आपका उससे वेट गेन ही होगा। जब हम छोटे टाइम में काफ़ी ज़्यादा फूड कंज्यूम कर लेते हैं और उसके बाद बहुत टाइम तक नहीं खाते तो हमारे बॉडी को लगता है कि हम कैसे सरवाइव कर पाएंगे। इसलिए हमारी जो बॉडी है वो जो एक्सेस अमाउंट ऑफ फूड हमने खाया हुआ होता है उसको फैट में कन्वर्ट कर कर स्टोर कर लेती है। उसके वजह से आपका वेट गेन हो जाता है, क्योंकि आपकी बॉडी आपके ही भले का देख रही है, उसको चाहिए कि आप अच्छे से सरवाइव कर पाओ, लेकिन आपको क्यों आपके पेट को ऐसी फीलिंग देनी है। आप जरूर ऐसा कुछ तो कर सकते हो जिससे आपके पेट को लगेगा कि okay, I am not going to starve, सब अच्छा होने वाला है, I am not going to die. So हम क्या कर सकते हैं उसके लिए, तो हर दो घंटे बाद मील ले सकते हैं। और जब हम हर दो घंटे बाद मील लेते हैं तो हमारी जो बॉडी है वो डी I T करती है। तो डी I T क्या है? तो डी I T है diet infused thermogenesis. So D I T in simple words means calorie burning. So the more often you can eat, the more you can utilize this D I T, which means every two hour के बाद आप आपका कैलोरी बर्निंग बढ़ाते हो जस्ट बाय ईटिंग। जब आप दो दो घंटे बाद खाने वाले होते हो तो इनडायरेक्टली आपका पोर्शन का जो साइज है वो कम हो जाता है, क्योंकि अगर मुझे पता है मैं दो घंटे के बाद फिर से खाने वाली हूँ तो मैं अभी जो आइटम खा रही हूँ वो मैं ज्यादा क्वांटिटी में नहीं खाऊंगी, क्योंकि मुझे पता है अगला आइटम जस्ट दो घंटे बाद मेरे इधर आने वाला है। तो नंबर ऑफ कैलोरीज आप काफी कम कंज्यूम करते हो एक टाइम में, और जब आप कम कैलोरीज कंज्यूम करते हो तो आपकी बॉडी उसको बेटर यूटिलाइज कर सकती है और वो उस फूड को फैट में स्टोर कर कर नहीं रखेगी। तो आपको जो वो फ्लैट स्टमक चाहिए था, आपको वो फ्लॉन्ट करना था सारी में वगैरह, ये सारी चीजें आप कर पाओगे, मैं भी कर पाऊंगी। अभी मैं भी ट्राई करने वाली हूँ आपके साथ, हर दो घंटे बाद कुछ तो खाना है। तो आप क्या कर सकते हो, हर दो घंटे बाद क्या खा सकते हो। मैंने ओवर ईटिंग के video में ही आपको काफी सारे स्नैक के ऑप्शंस दे रखे थे, लेकिन मैं अभी जल्दी से बता दूंगी। Peanut, cashews, any kind of nuts, या फिर थोड़ा सा चीज, या फिर कोई भी साउथ इंडियन डिश आप ले सकते हो। मतलब हमारे नाश्ते के जो आइटम्स होते हैं, महाराष्ट्रियन नाश्ते के जो आइटम्स होते हैं, या फिर आपको लगे कि लंच में ज़्यादा रोटी नहीं चाहिए तो आप एक रोटी बचा कर रख के दो घंटे बाद वो खा सकते हो, या फिर चावल। सो काफ़ी सारे ऑप्शंस है और आप ज़रूर एक दिन वीकेंड का ले लीजिए, एक दिन में थोड़ा टाइम निकाल लीजिए और आप तब कैलकुलेट कर सकते हो कि दो दो घंटे कब होते हैं और तब मैं कौन सा मील लूँगी, क्या खाऊंगी, वो सब आप डिसाइड कर सकते हो। और ट्रस्ट मी, इतना वो डिफिकल्ट नहीं है और आप एंजॉय करने लगोगे। आपको पता होगा अभी आने ही वाला है, नेक्स्ट मील ये है, उसके बाद वो मील है, उसके बाद वो मील है, और आपको अच्छा लगेगा। जब हम किसी डाइट पर होते हैं तो हमारा दिमाग ऐसे थिंक करने लगता है कि अभी कम खाना है, अब ये इतना ही खाना है, उसकी इतने ही कैलोरीज है। लेकिन जब आप हर दो घंटे बाद खा रहे हो तो आपको लगेगा वो क्या आ रहा है, बहुत सारे आइटम्स है, और आप ज़रूर मेंटली भी अच्छा फील करोगे, आपकी सटाइटी लेवल भी काफ़ी अच्छी होगी और आपको इन जनरल अच्छा फील होगा और आपके वेट लॉस में, फैट लॉस में उसकी काफ़ी काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प होगी। तो अगर आपको ये video पसंद आया हो तो प्लीज़ इस video को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अभी अभी मैंने एक मराठी व्लॉग भी डाला था, वो आप में से काफ़ी लोगों को पसंद आया है, तो अगर आपने वो अभी तक नहीं देखा तो उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। So until then stay safe, I love you all, see you soon, bye bye.